बहुत बहुत स्वागत है अभी आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। हाँ भी, जो भी कैंडिडेट्स CET HSSC की तैयारी कर रहे हैं, उसमें मैथ की जो क्वेश्चन आएंगे उसकी हमारी ट्रिक चल रही थी रेशो और प्रोपोर्शन वाले की, अनुपात और समानुपात की ट्रिक चल रही थी। तो उसमें से आपको एक क्वेश्चन आपको एक या दो क्वेश्चन आपको ज़रूर मिलेंगे। तो जिसने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी उसकी प्लेलिस्ट बनी हुई है, उसका लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। जिसने वो प्रीवियस वीडियो नहीं देखी ट्रिक की, वो सारी वीडियो उसमें दे रखी है, जाकर देख लो, या उसकी आप प्लेलिस्ट भी देख सकते हो, प्लेलिस्ट का लिंक भी आपको दे दिया गया है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, तीन अनुपात पाँच के प्रत्येक पद में छोटी से छोटी संख्या कौन सी जोड़ें कि नई संख्या तीन अनुपात चार के अनुपात में हो। अब देखो, पहले तो आपने क्वेश्चन को सबसे पहले तो first of all you read the statement be carefully, after that you will easy solve the sum. तीन अनुपात पाँच के प्रत्येक पद में छोटी से छोटी संख्या कौन सी जोड़ें। अब ये हमें अनुपात दिया हुआ है, ठीक है। इस अनुपात के इस इस ये पहला पद है, ये दूसरा पद है, इनके प्रत्येक पद के अंदर छोटी से छोटी संख्या को हमने जोड़ना है और जो नई संख्या है इसके अंदर क्या जोड़ें, इसके अंदर क्या जोड़ें कि जो नई संख्या है वो तीन अनुपात चार के अनुपात में हो जाए। हमें नहीं पता इसमें क्या जोड़ना है, तो हम एक काम करते हैं, इसमें ए जोड़ देते हैं, ठीक है, और इसमें भी क्या जोड़ देते हैं, ए जोड़ देते हैं, ठीक है। और नई जो संख्या आई है उनका जो अनुपात है वो हमारे पास तीन अनुपात चार आ गया, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, बारह प्लस चार ए, ठीक है, और बराबर में पंद्रह प्लस में कितना है, तीन ए, ठीक है। ए ए को अलग कर लो, चार ए माइनस में तीन ए बराबर में पंद्रह माइनस में बारह, ठीक है, यहाँ कर देते हैं। चार ए में से तीन ए गए ए, बराबर में पंद्रह में से बारह को माइनस करेंगे तो तीन, तीन, तो ए का मान कितना आ गया, तीन। हमने क्या जोड़ा था, ए, तो ए का मान तीन, तो वो छोटी से छोटी संख्या कौन सी है, तीन है। ऐसा कोई भी सम आ जाए आपको तो आप इसको आसानी से कर सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सम की तरफ चलते हैं।
दो संख्याएं एक अनुपात तीन के अनुपात में है, यदि इनका योगफल 240 हो तो इनका अंतर कितना है। देखो क्वेश्चन को समझो पहले। संख्याओं का जो अनुपात है एक अनुपात तीन है, ठीक है। यदि इनका योगफल यानी इन दोनों का जो योगफल है वो 240 है, अब इनका अंतर बताना है तो यहाँ पे लिख लो फर्स्ट और यहाँ पे सेकंड और इन दोनों का अनुपात, ठीक है, फर्स्ट और सेकंड। अब इनका अनुपात कितना दिया हुआ है हमें, एक अनुपात तीन, ठीक है, और इनका कुल कुल करो, तीन और एक कितने हो गए, चार है, और इन कितना दिया हुआ है 240, ठीक है, तो ए कितना आ जाएगा 240 और बटे में कितना है चार, चार छिका चौबीस, ए कितना आ जाएगा हमारे पास साठ आ जाएगा। अब हमने बताना है इनका अंतर बताना है, ठीक है, तो अंतर कर लो इनका, अंतर अंतर कर लो इन दोनों का, तीन माइनस एक कितना आ गया दो, ठीक है, तो अंतर अंतर से गुणा कर दो, ठीक है, दो को साठ से गुणा कर देंगे हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है, साठ दूना कितना हो गया एक सौ बीस, ये हमारा आंसर है। अगर आप दूसरे मेथड से करोगे, साठ को इसके अंदर पुट करोगे साठ, साठ को इसके अंदर पुट करोगे साठ दिया एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी में से साठ गए एक सौ बीस, लेकिन टाइम ज़्यादा लग जाएगा, ठीक है, डायरेक्ट माइनस करके अंतर से गुणा कर दो, ठीक है। साथ ही साथ लाइक करते रहो। नेक्स्ट सम की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट सम है हमारे पास, दो संख्याएं तीन अनुपात चार में है तथा लघुत्तम समावर्तक चौरासी है, इनमें से बड़ी संख्या क्या होगी। दो संख्याएं दे रखी है हमें, कितना अनुपात दिया हुआ है तीन अनुपात चार, ये हमारे पास फर्स्ट संख्या है और ये हमारे पास सेकंड संख्या है, इन दोनों का अनुपात हमें दिया हुआ है तीन अनुपात चार, ठीक है। अब इन दोनों का हमें अनुपात दे रखा है, अब इनका एलसीएम दिया हुआ है अभी, इन दोनों का एलसीएम निकाल लो, इन दो या न, इसकी कोई भी किसी के पाड़े में नहीं आता तो चार तीन बारह इसका एलसीएम हो जाएगा, ठीक है, जो हमें दे रखी है उसी से करेंगे। तो चार तीन बारह हम इसके साथ ए लगा कर चलते हैं, तो ए बारह ए किसके बराबर है चौरासी के, तो ए किसके बराबर आ गया चौरासी बटे बारह, चौरासी बटे बारह, तो ए आ गया सात, ठीक है। हमें बड़ी संख्या ज्ञात करनी है, तो बड़ी संख्या क्या है इसमें से, यहाँ मैं ऐसे तीर का निशान ऊपर लगा कर लिख रहा हूँ। तो बड़ी संख्या बड़ी संख्या क्या है इसमें? चार है तो चार को इससे गुना कर दो, बराबर में सात गुना में चार, कितना आंसर आ गया? अट्ठाईस। ठीक है, यही हमने फाइंड आउट करना था कि हमारे पास बड़ी संख्या क्या आई। अगर छोटी संख्या पूछता तो हम तीन से गुणा कर देते, इसको सात या इक्कीस आंसर आ जाता। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सम की तरफ चलते हैं।